प्रेम शुक्ला जी, ये बताइए कि कह रहे हैं कि महायुति में भी अभी करीब 28 सीटें फंसी हुई हैं, निर्णय नहीं हो पा रहा है कि कौन लड़े, कहां से लड़े।
नहीं, कहीं एक भी सीट नहीं फंसी, सारी सीटों का निर्णय हमारा अंदरूनी तौर पर हो गया है। नामांकन जो है शेष है, वो नामांकन ही कल अंतिम तारीख है। भारतीय जनता पार्टी, शिवसेना और एनसीपी के बीच में किसी सीट पर जो है एक दूसरे की प्रत्याशियों के खिलाफ प्रत्याशी खड़ा करने वाला कार्य नहीं हुआ है। जबकि हमारे जो सामने है महाविकास आघाड़ी, महाविकास आघाड़ी के तमाम ऐसे सीटें हैं जिसमें एक दूसरे के खिलाफ वहां प्रत्याशी खड़े किए गए हैं।
हाँ।
ऐसी कई सारे उदाहरण हैं जहां कांग्रेस का प्रत्याशी है, वहां एनसीपी ने प्रत्याशी उतार दिए हैं, एनसीपी का प्रत्याशी है, वहां उद्धव ठाकरे की पार्टी ने प्रत्याशी उतार दिए हैं, ऐसा वहां उदाहरण है। लेकिन आप भारतीय जनता पार्टी, शिवसेना और एनसीपी, इन तीनों में जिस तरह का सामंजस्य और समन्वय है, हमने जो है बहुत समन्वय के साथ सीटों का बंटवारा किया है और बहुत ही सामंजस्य के साथ जो है हमारे नामांकन चल रहे हैं।
पर प्रेम शुक्ला जी, उनके हैं, उनके हैं तेईस नाम, तेईस सीटें जिसमें नाम नहीं अभी तक अनाउंस हुआ है, आप लोगों के हैं अट्ठाईस।
जी जी हाँ, लेकिन हमारे तय हो गया है कि इसको कहाँ लड़ना है। हमारे प्रत्याशी भी लगभग निश्चित हो गए हैं और प्रत्याशियों को ये बता भी दिया गया है कि आप अपनी तैयारी कर लें नामांकन की। और नामांकन की जिनको तैयारियों का सूचना दी गई है, वो तीनों वो तीनों तीनों दलों के कौन कौन
एक और छोटी सी बात बता दीजिए प्रेम शुक्ला जी, ये राज ठाकरे के बेटे को लेकर क्या आप लोगों का स्टैंड है अभी? जी, राज ठाकरे के बेटे को लेकर क्या स्टैंड है? क्योंकि मतलब औपचारिक गठबंधन, हाँ
नहीं, निश्चित तौर पर हमारी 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 पार्टी के नहीं, ठीक है, हमारी पार्टी के नेताओं का की राय है कि आदरणीय एकनाथ शिंदे जी, चूंकि राज ठाकरे जी की पार्टी महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना ने लोकसभा के चुनाव में बिना शर्त हमारी महायुति को समर्थन दिया था, ऐसे में उनकी जो माहिम की सीट है उस पर अमित ठाकरे की उम्मीदवारी को समर्थन दिया जाना चाहिए। इसका निर्णय आदरणीय एकनाथ शिंदे जी को लेना है।
चलिए ठीक है, अब देखना होगा कि क्या शिंदे गुट की तरफ से क्या कहा जाता है इस पर। लेकिन चरण सिंह सापरा जी, ये बताइए, बड़ा स्पष्ट फॉर्मूला था महाविकास अघाड़ी का, पिचासी पिचासी पिचासी, पर कांग्रेस ने अस्सी नब्बे पूरे सौ कर दिए इसमें।
नहीं श्वेता जी, नब्बे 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 का जाहिर हुआ था।
हाँ।
कुछ चीजें, कुछ सीटें जो थी वो डिस्कशन में थी। कांग्रेस पार्टी ने निन्यानवे जो है वो डिक्लेयर कर दिए हैं। जो आप तेईस की बात कर रहे हैं वो तेईस भी हम आपस में तीनों के बट चुके हैं, लेकिन ये पार्टी का, तीनों पार्टियों का अलग-अलग मामला है। चंद सीटों पर प्रतिद्वंदी जो है वो आपस में ज्यादा है, तो उस पर शिवसेना को अपना जो उनका कोटा है, उसमें तय करना है कि किसको कौन सी सीट से खड़ा करना है। कुछ जगहों पर कांग्रेस पार्टी ने हमारे ही कोटे में, हमारे एक दूसरे के कोटे ओवरलैप नहीं हो रहे हैं, ये मैं क्लियर कर देता हूं। हमको हमारे कोटे में हमारा उम्मीदवार तय करना है, वो आज रात तक तय हो जाएगा। कल आखिरी दिन है और पूरे 288 सीटों पर आपको महाविकास आघाड़ी के उम्मीदवार नजर आएंगे और पुरजोर तरीके से नजर आएंगे। हमारा भारतीय जनता पार्टी के जैसे कंफ्यूजन नहीं है। अभी आपने सही पकड़ा, आपने अमित ठाकरे का इनको सवाल पूछा, मैं कहता हूं कि मात्र अमित ठाकरे की बात नहीं है, बाला नांदगांवकर की शिवड़ी की जो सीट है वहां पर भी इनके बीजेपी के जो अध्यक्ष है उन्होंने कहा कि वहां पर भी हमको उम्मीदवार नहीं देना चाहिए महायुति को। अब ये मनसे का और महायुति का क्या साठगांठ है, ये नूरा कुश्ती क्या चल रही है, ये जनता भी तो देख रही है ना भाई। एक बार राज ठाकरे कहते हैं कि हम 288 सीटों पर उम्मीदवार उतारेंगे, राज ठाकरे नरेंद्र मोदी के खिलाफ बोलेंगे और महायुति के खिलाफ बोलेंगे वोट हासिल करने के लिए, और दूसरी तरफ महायुति जो है उनके उम्मीदवारों के सामने अपना उम्मीदवार नहीं देगी। तो ये नूरा कुश्ती नहीं तो क्या है? ये भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से कंफ्यूज पार्टी है। परसों अमित शाह ने जब एकनाथ शिंदे और अजीत पवार उनके दरबार में गए दिल्ली में, तो अमित शाह जी ने खुद कहा, उन्होंने कहा कि भाई एक दूसरे की पार्टी से जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट होगा, जो बागी होंगे, उनको हमें टिकट नहीं देना चाहिए महायुति में, ये ध्यान रखना चाहिए। अब हुआ क्या है, भारतीय जनता पार्टी के एक दो नहीं आठ नेता वो शिंदे सेना से जाकर के या अजीत पवार के गुट से जाकर के चुनाव लड़ रहे हैं। मैं नाम भी ले लेता हूं। पहले नंबर पे है नीलेश राणे, फिर है राजकुमार बडोले, फिर है मुरजी पटेल अंधेरी ईस्ट से, फिर है संतोष शेट्टी भिवंडी ईस्ट से, फिर बलीराम क्षीरसागर बल्लारपुर से, फिर राजेंद्र गावित है पालघर से, फिर आनंद भरोसे है ये परभनी से, और फिर विलास तरे है बोईसर से।
हम्म।
आठ भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार भारतीय जनता पार्टी ने एक्सपोर्ट करे हैं, वो एकनाथ शिंदे या अजीत पवार के गुट से चुनाव लड़ रहे हैं।
ठीक है, हालांकि आप कह रहे हैं कि ओवरलैप नहीं है, कुछ कुछ सीटों के बारे में मैं मैं आपसे जानना चाहूंगी।
तो ज्यादा कंफ्यूजन महायुति में है, भारतीय जनता पार्टी में है।
नहीं, क्योंकि एक तो कश्मीर में उदाहरण आ गया ना आप लोगों की फ्रेंडली फाइट का, पर महाराष्ट्र में जितना जितना टफ कंपटीशन है, यहां पर फ्रेंडली फाइट से काम कैसे चलेगा वो मैं आपसे समझूंगी। लेकिन पहले हम एक बड़ी खबर बता देते हैं दर्शकों को। उद्धव ठाकरे के उम्मीदवार ने औरंगाबाद सेंट्रल सीट से इनकार किया है लड़ने से, शिवसेना यूबीटी के सिंबल पर लड़ने से इनकार किया है। किशन चंद तानावानी शिवसेना यूबीटी उम्मीदवार थे, एकनाथ शिंदे के समर्थन में आए हैं उद्धव के उम्मीदवार। एक तो पहले ही पेचीदा है कि एक एक पार्टी के दो दो पार्टी हैं, अब उसमें और ये कह रहे हैं कि ये लाडली बहना योजना से प्रभावित हैं, इस कारण ये ये फैसला। आनंद दुबे जी, ये क्या हो रहा है शिवसेना के साथ?
श्वेता जी नमस्ते। देखिए, कोई लाडली बहना से प्रेरित नहीं होते हैं, ये ईडी और सीबीआई का दबाव तंत्र होता है। ऐन मौके पर भारतीय जनता पार्टी, एकनाथ शिंदे की कथित शिवसेना और अजीत दादा पवार की कथित राष्ट्रवादी बेचैन है। सारी हवा इनके खिलाफ है। इनको पता चल चुका है कि हमारा सुपड़ा साफ है, तो तोड़ फोड़ की राजनीति करना। अभी आदरणीय सपरा जी ने बताया कि आठ से ज्यादा उम्मीदवार इन्होंने बीजेपी से ले लिए। अरे जो भावना गवली, जो मिलिंद देवरा राज्यसभा के सांसद और विधान परिषद के सदस्य हैं, उनको भी चुनाव लड़वाया जा रहा है। इनके पास कैंडिडेट कहाँ है? पूरे महाराष्ट्र में जो एकनाथ शिंदे की कथित शिवसेना है, जो 40 विधायक इनके साथ भागे थे, उनको अगर छोड़ दे तो जो ऊपर के 40 ये 80 दे रहे हैं वो कहां से आएंगे? कार्यकर्ता तो है नहीं, नेता है नहीं, जनता है नहीं।
आपके यहां से जा रहे हैं ना उधर चुनाव लड़ने।
नहीं, मैं वही कह रहा हूं कि हमारे जो नेता जिनको हमने अपने टिकट दिया हुआ है, अपने लिस्ट में उनका नाम दिया हुआ है, वो लोग को भी ये लोग ले रहे हैं कि भैया आइए, बेड़ा पार करवाइए, हमारी नैया डूब रही है। तो हमें फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि शिवसेना का एक नियम है, नेता कहीं भी जाए कार्यकर्ता वहीं टिका रहता है। इतने विधायक चले गए, इतने सांसद चले गए, हमारा नाम चुनाव चिन्ह चला गया, फिर भी तो 2024 के लोकसभा में हम 9 सीटें जीते और एक सीटों पर हमें जबरदस्ती हराया गया। तो ऐसा नहीं है कि शिवसेना कोई कमजोर हुई है। और ये तो असली परीक्षा होने वाली विधानसभा की, क्योंकि इसमें तो हम सरकार बनाने जा रहे हैं। उद्धव ठाकरे साहब के नेतृत्व में महाविकास आघाड़ी सरकार बनाएगी, बच्चा बच्चा बोल रहा है। मुंबई और महाराष्ट्र के किसी भी गांव चले जाइए, किसी भी शहर चले जाइए, एक ही नारा है, मशाल।
हम्म,
मशाल अंधेरे को भगाने वाली है, मशाल महायुति को भगाने वाली।
उम्मीदवार ऐसे भागते रहेंगे तब नहीं होगा ना जी।
नहीं, मैं मैं श्वेता जी वही बता रहा हूँ। देखिए, जो जिसे भागना है, अच्छा है कि अभी भाग जा रहा है। अभी भी कल का दिन मंगलवार का नॉमिनेशन का है, तुरंत हमारे दस लोग रेडी खड़े हैं। और हम यही कह रहे हैं कि ये कल भागते तो एक बार हमारे लिए संकट होता।
अब देखिएगा कि चार तारीख से पहले पहले ना कोई जाए, कल तक, कल तो नामांकन का आखिरी दिन, लेकिन नामांकन जी
नहीं नहीं नहीं, ये जो जा रहे हैं ना, ये जो जा रहे हैं ना श्वेता जी, ये जानबूझकर भगाए जा रहे हैं। इनको दबाव, क्योंकि ये व्यापारी लोग हैं, इनके कुछ ना कुछ जरूर कहीं ना कहीं कुछ काम पड़ गए होंगे, इसको उन्होंने पकड़ के रखा होगा। ये बीजेपी है ना, यही कहती थी चक्की पीसिंग चक्की पीसिंग। अभी आज हमारे बृजमोहन भैया बैठे हैं, अब वो चक्की का आटा कहाँ गया, कौन उस आटे की रोटी बना के खा गया, कितनी रोटियां उसमें बट गई, ये तो यही लोग महायुति वाले ही बता पाएंगे।
हाँ।
हम तो यही कहते हैं भैया कि आमने सामने की लड़ाई लड़ो ना, ये लुका छिपी, ये मिलिंद देवरा को आदित्य जी के सामने लाना, ये ए टीम बी टीम, कभी खुला समर्थन, कभी बिना समर्थन, कभी रोना गाना, ये हमारे यहां तो नहीं होता कम से कम।
चलिए ठीक है, ठीक है बृजमोहन जी, आप इसका जवाब देना चाहेंगे, लेकिन पहले कृष्णा हेगड़े जी, जो जिस सीट को लेकर बड़ा बड़ी पसुपेश है इस समय, उस सीट को लेकर क्या आप लोगों की, आप लोगों ने, आप लोगों की पार्टी ने मन बना लिया है?
श्वेता जी
कैसे कैसे करेंगे आप लोग अगर वाकई अमित ठाकरे वहां से चुनाव लड़े, जो कि लड़ ही रहे हैं, मतलब अगर आपसे कहा गया कि भाई कैंडिडेट नहीं देना है, आपके सिटिंग एमएलए, क्या करेंगे?
श्वेता जी, एक तो हमारी मंशा है कि अमित राज ठाकरे जो है वो वहाँ से इलेक्शन लड़े, लेकिन सदा सरवणकर जी हमारे तीन बार के विधायक हैं, हमारे साथ सीएम के साथ पहले दिन से रहे हैं, तो उनको भी एडजस्ट करना पड़ेगा। इसके लिए कल रात को मीटिंग भी हुई थी और देखेंगे आगे आगे होता है क्या। चार तारीख के लिए अभी बहुत दिन है। दूसरी बात यह है कि देखिए, ऑफिशियली और अनऑफिशियली सभी को पता है महायुति में कि किस किस को इलेक्शन लड़ना है। काफ़ी जो सीट है, जैसे कलीना का सीट है वो डिक्लेयर नहीं हुआ ऑफिशियली, लेकिन वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट लड़ने वाले हैं और कल सवा दस बजे वो फॉर्म भी भरने वाले हैं। तीसरी बात ये है कि देखिए, सपरा जी मेरे मित्र ने भी कहा कि आठ लोग यहाँ से लड़ रहे हैं, हमने कैंडिडेट शॉपिंग किया है, सिंबल शॉपिंग किया है, ये महायुति का अंतर्गत मामला है, इसमें क्या प्रॉब्लम है। लेकिन ऐसा तो नहीं हो रहा है कि अंधेरी से सचिन सावंत बोल रहे हैं कांग्रेस के कि मेरे को इलेक्शन ही नहीं लड़ना है, और हमारे तनवानी औरंगाबाद से बोल रहे हैं, संभाजी नगर से बोल रहे हैं कि भाई हमको नहीं लड़ना है। तो इनके बाद तो लोगों को इलेक्शन लड़ना ही नहीं है, क्योंकि उनको पता है कि महाविकास आघाड़ी नहीं आने वाली है, कभी महायुति की सरकार फिर से बनने वाली है, तो हारते हुए खेमे में जाना ही नहीं चाहते। दूसरी बात यह है कि देखिए, जो हमारा महायुति है, हमने काम किया है, लोगों के बीच में हम गए हैं, हम फेसबुक लाइव सरकार हमने नहीं चलाई है, और लोग जानते हैं कि 24 घंटा काम करने वाले सरकार चाहिए, केंद्र के साथ अच्छा तालमेल वाला सरकार चाहिए, जहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर हो, किसानों के लिए हो, युवाओं के लिए हो, महिलाओं के लिए हो, वहाँ से फंड आए, यहाँ पर अच्छा महाराष्ट्र का विकास हो। जो इनके कार्यकाल में महाराष्ट्र तीसरे नंबर और चौथे नंबर पे गया था, अब हमारे कार्यकाल में ढाई साल में महाराष्ट्र सब सेक्टर में, इंडस्ट्री में, इंफ्रास्ट्रक्चर में, कॉमर्स में।
चलिए ठीक है, आपको लग रहा है कि केवल जी सिटिंग एमएलए को मनाने की बात है, बाकी पार्टी ने सोच रखा है। लेकिन और एक दूसरी और खबर हम आपको बता देते हैं, आज अजित पवार ने भी अपना नामांकन भरा है और नामांकन भरने के बाद उनकी तरफ से जो बातें कही गई हैं उनमें बहुत सारे संकेत पढ़े जा सकते हैं।